Hello everyone, I am Smriti Sinha here and welcome back to our channel SCIENCE ZONE. Today you follow, tomorrow we lead. और यदि आप इस चैनल को नए हो तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, उससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियोस मिलते जाएंगे। यदि आपने प्रीवियस वीडियोस मिस कर दिए हैं 11th स्टैंडर्ड के या 12th स्टैंडर्ड के, तो आप ऊपर दिए हुए आई बटन पे क्लिक करके पहले के वो वीडियोस देख सकते हो। और यदि आपको हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन करना है तो नीचे दिए हुए लिंक में, जो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उसमें क्लिक करके आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, जहां आपको नोट्स और लेटेस्ट न्यूज मिल जाएंगे। आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है elements of group 1 and 2। ये टॉपिक नंबर 8 है from Maharashtra state board syllabus standard 11। तो 11th स्टैंडर्ड के केमिस्ट्री के चैप्टर 8 से ये है elements of group 1 and 2। इस टॉपिक में हमें 3 सब टॉपिक्स कवर करने हैं। पहला है Hydrogen, दूसरा है alkali metals and elements of group 2, तीसरा है some important compounds of elements of S block. आज जो हम कवर करेंगे वो है Hydrogen. तो इस वीडियो में आज का टॉपिक जो है वो है Hydrogen. तो पिछले यदि चैप्टर आपने देखा है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, तो आप समझ गए होंगे कि Hydrogen एस ब्लॉक एलिमेंट को बिलोंग करता है और Hydrogen जो है वो सबसे सिंपलेस्ट एटॉमिक स्ट्रक्चर में है। मतलब जितने भी एलिमेंट्स आज तक नोन है उनमें से जो सबसे सिंपलेस्ट स्ट्रक्चर है उस एलिमेंट का वो है Hydrogen. Hydrogen जो है वो first element of periodic table है, क्योंकि पीरियोडिक टेबल की शुरुआत में ही सबसे टॉप में आप देखोगे Hydrogen मिलेगा। Hydrogen ग्रुप 1 में मिलता है, वो भी टॉप पे, क्योंकि वो सबसे फर्स्ट एलिमेंट है इसलिए टॉप ऑफ ग्रुप 1 में मिलता है और वो बिलोंग करता है अल्कली मेटल्स, क्योंकि ग्रुप 1 क्या होता है, अल्कली मेटल्स। Hydrogen का स्ट्रक्चर सबसे सिंपलेस्ट है, इसलिए उसके न्यूक्लियस में सिर्फ प्लस वन चार्ज है, मतलब एक ही प्रोटॉन है और उसको एक ही एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इलेक्ट्रॉन होता है। तो Hydrogen का स्ट्रक्चर इस तरह से है, एक प्रोटॉन और फिर वन एस ऑर्बिटल में एक ही एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इलेक्ट्रॉन। Hydrogen को बहुत कम टेंडेंसी होती है इस इलेक्ट्रॉन को लूज करने के लिए।
बट यदि उसने लूज कर दिया तो वो बना देता है H plus, जिसे हम प्रोटॉन के नाम से जानते हैं, क्योंकि उसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है, वो भी वो लूज करके बना देता है H plus. Hydrogen ज्यादातर आपको इलेक्ट्रॉन शेयरिंग करते हुए मिलेगा, लूज करने के बजाय वो ज्यादातर इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा और उस शेयरिंग करेगा to form covalent bond. Hydrogen इस नेचर में ज्यादातर डायएटॉमिक फॉर्म में मिलता है, that is as H2 molecule, और इसलिए Hydrogen को हमेशा डाईहाइड्रोजन के नाम से जाना जाता है। अब उसका अकरेंस, Hydrogen मिलता कैसे है और किधर? तो Hydrogen फ्री स्टेट में एग्जिस्ट नहीं होता, बट डाईहाइड्रोजन गैस की तरह होता है। तो आप कह सकते हो कि फ्री स्टेट का Hydrogen ही क्या होता है, डाईहाइड्रोजन गैस। तो H2 gas जो आपको एटमॉस्फेयर में मिल जाएगा वही Hydrogen का फ्री स्टेट है। Hydrogen इस यूनिवर्स में सबसे अबंडेंट मिलने वाला एलिमेंट है, मतलब सबसे ज्यादा मिलने वाला एलिमेंट इस यूनिवर्स में है Hydrogen. आप ये जान के आश्चर्यचकित होंगे कि यूनिवर्स का टोटल मास में से 70% मास जो है वो Hydrogen गैस का ही है। Hydrogen एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है सोलर सिस्टम के लिए भी। यदि धरती पे देखा जाए तो Hydrogen 10th most abundant element है। इस अर्थ पे Hydrogen जो है वो 10th most abundant element है on the basis of mass, और वो थर्ड मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है on basis of atom. Next है position of hydrogen in periodic table. अब Hydrogen का पोजीशन हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि हमें पता है Hydrogen सबसे फर्स्ट एलिमेंट है, वो अल्कली मेटल में सबसे टॉप पे मिलता है। बट Hydrogen का ये प्रॉब्लम है कि Hydrogen के कुछ कैरेक्टरिस्टिक जो है वो ग्रुप 1 से मिलते हैं और कुछ कैरेक्टरिस्टिक ग्रुप 17 से, मतलब अल्कली मेटल से भी और हैलोजन से भी। तो ये हमेशा से एक क्वेश्चन रहा है कि हैलोजन किसको बिलोंग करता है, ग्रुप 1 को कि ग्रुप 17 को? और इसलिए पोजीशन ऑफ Hydrogen जो पीरियोडिक टेबल में हमेशा एक क्वेश्चन में ही रहा है। यदि Hydrogen का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो है 1s1, जो अल्कली मेटल्स की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को सिमिलर है, जो है ns1। तो अल्कली मेटल्स का जो ग्रुप 1 को बिलोंग करते हैं उनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, ns1, और Hydrogen का भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है 1s1। तो ये कहता है कि Hydrogen जो है वो ग्रुप 1 को, दैट इज अल्कली मेटल को बिलोंग करता है।
बट यदि 1s1 को आप ठीक से देखो तो वो outer electronic configuration of group 17 को भी दर्शाता है, क्योंकि ग्रुप 17 में हैलोजन्स हैं जिनका आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है NH2 NP5। तो आप कहोगे ये तो 1s1 है, हैलोजन का तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है NH2 NP5, तो ये दोनों सिमिलर कैसे हुए? ये इस तरह से सिमिलर हुए, यदि आप Hydrogen में एक और इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो, ठीक है, तो Hydrogen का क्या इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन 1s1, इसमें मैं यदि एक और इलेक्ट्रॉन ऐड कर दूं तो बन जाएगा 1s2, मतलब वो बन जाएगा inert gas helium with 1s2। वैसे ही यदि आप हैलोजन में एक और इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो, दैट इज NH2 में NH2 NP5 में एक और इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो तो बन जाएगा NH2 NP6, जो आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उनके नेक्स्ट इनर्ट गैसेस का। तो Hydrogen में एक इलेक्ट्रॉन ऐड करने के बाद वो भी इनर्ट गैस बनता है, और हैलोजन्स हैं उनमें भी एक इलेक्ट्रॉन ऐड करने के बाद वो भी हैलोजन गैस मतलब इनर्ट गैस ही बनते हैं। इसका मतलब ये हो रहा है कि Hydrogen और हैलोजन दोनों में भी एक सिमिलरिटी है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, कि दोनों में भी एक ही इलेक्ट्रॉन कम है इनर्ट गैस बनने के लिए, इसलिए Hydrogen हैलोजन को भी बिलोंग कर सकता है। बट जो केमिकल प्रॉपर्टीज है Hydrogen की, वो कुछ प्रॉपर्टीज सिमिलर है alkali metal that is group 1 को, और उसके कुछ प्रॉपर्टीज सिमिलर है हैलोजेंस दैट इज ग्रुप 17 को। बट सिर्फ एक यूनिकनेस है जो Hydrogen के पास है और हैलोजन के पास नहीं, वो एक इंपॉर्टेंट यूनिकनेस है कि Hydrogen को अल्कली मेटल्स में दैट इज ग्रुप 1 में ही प्लेस किया गया है। वो है कि Hydrogen एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद प्रोटॉन बनाता है दैट इज H प्लस, जो सारे अल्कली मेटल्स बनाते हैं। सारे अल्कली मेटल्स एक इलेक्ट्रॉन लूज करके बनाते हैं अपने M प्लस आयंस। बट आपको याद रखना है ये H प्लस ऐसे ही फ्रीली एग्जिस्ट नहीं कर सकता। जैसे ही H प्लस बनता है वो वाटर के साथ या किसी के साथ भी ज्वाइन होके, जैसे वाटर के साथ हो तो H3O प्लस बना लेता है। नेक्स्ट है Isotopes of Hydrogen. पहले आपको समझना होगा आइसोटोप्स होते क्या हैं। यदि कोई सेम एलिमेंट के डिफरेंट एटम्स एग्जिस्ट करते हैं जिनके मास नंबर डिफरेंट होते हैं तो उसे कहते हैं आइसोटोप्स ऑफ ईच अदर। कोई एक ही एलिमेंट के बहुत सारे एटम्स एग्जिस्ट हो सकते हैं और उन सारे एटम्स के क्या डिफरेंट है, मास नंबर, तो उसे क्या कहेंगे, आइसोटोप्स।
मास नंबर डिफरेंट होना मतलब ये होता है कि उस एटम में number of electron and number of proton is same, मतलब इक्वल। खाली डिफरेंट क्या है? नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन उनमें क्या होता है? अलग, और इसलिए वो लोग आइसोटोप्स ऑफ ईच अदर है। Hydrogen के नेचर में थ्री आइसोटोप्स मिलते हैं और वो तीनों के मास नंबर है वन टू थ्री। वो तीनों में same number of electron and same number of proton है, जो कि वन प्रोटॉन और वन इलेक्ट्रॉन है, बट उनके नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स न्यूक्लियस में डिफरेंट है और इसलिए वो आइसोटोप ऑफ ईच अदर है। तो Hydrogen के तीन आइसोटोप्स इस तरह से हैं। पहला है Hydrogen, फिर ड्यूटेरियम, फिर ट्रिटियम। Hydrogen जिसका मास नंबर वन है, ड्यूटेरियम जिसका मास नंबर टू है, ट्रिटियम जिसका मास नंबर थ्री है। तीनों में भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आप देखोगे तो वन है, नंबर ऑफ प्रोटॉन भी वन है, बट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन अलग अलग है। अब ये तीनों का आपको कंपेयर करके दिखाया जाए तो Hydrogen जिसे हम H1 के नाम से जाते हैं, ड्यूटेरियम जिसे D या H2 के नाम से, ट्रिटियम जिसको T या H3 के नाम से। ये तीनों का एटॉमिक नंबर सेम है, that is one, but atomic mass number different है, दैट इज वन टू थ्री। इसका मतलब है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन डिफरेंट है। तो Hydrogen में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जीरो है, ड्यूटेरियम में वन है, ट्रिटियम में टू है। अब अबंडेंस की बात करें तो Hydrogen इस नेचर में सबसे ज्यादा मिलता है, दैट इज 99.98% और वो सबसे ज्यादा स्टेबल है। ड्यूटेरियम मिलता है जिसे हम हैवी वाटर के नाम से भी जानेंगे, डी टू ओ ज्यादातर उस फॉर्म में, तो वो है 0.015% और वो भी स्टेबल है। बट ट्रिटियम जो है वो बहुत ही कम अमाउंट में मिलता है और रेडियो एक्टिव है। अब मूव करते हैं Preparation of dihydrogen. तो हम H2 बनाए कैसे? तो पहला है लैबोरेटरी मेथड। यदि डाइहाइड्रोजन को आपको लैब में बनाना है तो आपको डाइल्यूट HCl को ट्रीट करना होगा जिंक ग्रैनुअल्स के साथ। तो जिंक के मेटल्स के टुकड़ों को यदि आप dilute aqueous solution of HCl के साथ ट्रीट करें तो आपको मिलेगा ZnCl2 plus H2 gas, जिससे आप Hydrogen पाएंगे। नेक्स्ट मेथड है, यदि आपको डाइहाइड्रोजन बनाना है ठीक है, by action of aqueous solution of sodium hydroxide on zinc. तो आपको बेसिकली क्या करना है, आपको जिंक ग्रैनुल्स वापस लेना है, aqueous solution of sodium hydroxide that is NaOH का एक्वा सोल्यूशन लेना है, मतलब पानी में आप NaOH को डिसॉल्व कर दीजिए, वो एक्वा सोल्यूशन तैयार हो गया। अब उसमें आप डालोगे जिंक ग्रैनुल्स और दोनों रिएक्ट होके बनाएगा Na2ZnO2 plus H2 gas. तो इस तरह से लैब में आप Hydrogen गैस बना सकते हो। नेक्स्ट है इंडस्ट्रियल मेथड। इंडस्ट्रियल मेथड में पहला है इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ प्योर वाटर। तो प्योर वाटर एक्चुअली बहुत पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, क्योंकि प्योर वाटर में कोई भी आयंस या कुछ भी नहीं प्रेजेंट होता है जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है। इसलिए अब इसमें डाइल्यूट सोल्यूशन डाला जाता है, मतलब प्योर वाटर में थोड़ा सा आपको एसिड या alkali that is base add करना है, जिससे अब वो वाटर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाएगा, और फिर उसमें इलेक्ट्रोलिसिस करना है जिससे आप डाइहाइड्रोजन बना पाओगे। तो बेसिकली आपको एक प्योर वाटर लेना है, इस प्योर वाटर के बीकर में आपको थोड़ा सा एसिड या फिर बेस डालना है और फिर इलेक्ट्रोलिसिस द्वारा आप डाइहाइड्रोजन बनाओगे। तो इसका एग्जांपल है कि यदि इलेक्ट्रोलिसिस किया आपने dilute solution of H2SO4, ठीक है, आपने इलेक्ट्रोलिसिस किया डाइल्यूट सॉल्यूशन ऑफ H2SO4, तो आपको जो कैथोड पे है वो दो मॉलिक्यूल ऑफ Hydrogen मिलेगा और एनोड पे एक ऑक्सीजन का। तो ये लिया आपने प्योर वाटर, उसमें थोड़ा सा एसिड या अल्कली डाला, मतलब बेस डाला, और फिर इलेक्ट्रोलिसिस किया, तो आपको कैथोड पे मिल रहा है डाइहाइड्रोजन और एनोड पे मिल रहा है डाइऑक्सीजन। नेक्स्ट है फ्रॉम कार्बन और कार्बन हाइड्रोक्साइड। इस रिएक्शन में आपको थ्री स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो ये एक्चुअली यहाँ पे प्रोडक्शन ऑफ Hydrogen थ्री स्टेप्स में होता है। पहला है स्टेज वन, जहाँ आपको रिएक्शन करना है आपका स्टीम और हाइड्रोकार्बन और कोक। तो आपको क्या करना है, बेसिकली कोई हाइड्रोकार्बन लेना है या फिर कोक लेना है, और आपका स्टीम मतलब water in the form of gas, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप लोगे कोक या फिर कोई भी hydrocarbon that is C H four, C two H six, methane, ethane, propane, butane, कोई भी हाइड्रोकार्बन, और उस पे स्टीम का एक बहाव करोगे, टेम्परेचर रखोगे 1270 केल्विन और आपका कैटलिस्ट है नीकेल। जब आप ये रिएक्शन करोगे तो आपको मिलेगा वाटर गैस। वाटर गैस मतलब क्या, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस Hydrogen.
अब ये वाटर गैस क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये वाटर गैस मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस Hydrogen आपको मिथेनॉल के सिंथेसिस के लिए भी यूज किया जा सकता है। आप उससे और भी अधिक हाइड्रोकार्बन्स बना सकते हैं, इसलिए इस वाटर गैस को सीन गैस भी कहते हैं। और ये सीन गैस का production actually first step for gasification of coal के लिए भी यूज किया जाता है। तो कोक को आप ट्रीट करो स्टीम के साथ, सेम कंडीशन, और आपको मिलेगा वाटर गैस। अब स्टेप टू, वाटर गैस का शिफ्ट रिएक्शन। स्टेप वन में आपने वाटर गैस बना लिया है, that is CO plus H two. अब that is carbon monoxide gas plus H two आपने बना लिया है, ठीक है, स्टेप वन में। अब carbon monoxide in water gas, जो कार्बन मोनोऑक्साइड है जो वाटर गैस में प्रेजेंट है वो कन्वर्ट हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पे गलत वाला रिएक्शन है तो यहाँ पे मैं बता देती हूँ। कार्बन मोनोऑक्साइड और H टू जो आपको एक्चुअली मिला था एज वाटर गैस, वो कन्वर्ट हो जाएगा इनटू CO2, ठीक है, प्लस H टू। अब ये कैसे होगा? ये होगा जब आपका जो ये वाटर गैस है वो रिएक्ट होगा स्टीम में विथ आयरन क्रोमेट। तो Fe क्रोमेट के साथ वो रिएक्ट करेगा और आपको देगा कार्बन डाइऑक्साइड प्लस H टू, जहां हम उसे कहते हैं water gas shift reaction. Next step में अब आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड और H टू है, आपको सिर्फ H टू चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड निकालना है। तो स्टेप थ्री में आप कार्बन डाइऑक्साइड निकाल दोगे by scrubbing with sodium arsenate solution. तो सोडियम आर्सेनेट सोल्यूशन के साथ इसे ट्रीट करोगे जिससे कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगा और आपको डाइऑक्सीजन मिल जाएगा। तो हाइड्रोकार्बन से ये तीन स्टेप में आप डाइऑक्सीजन प्रिपेयर कर सकते हो। नेक्स्ट है Properties of dihydrogen. पहला प्रॉपर्टी है फिजिकल प्रॉपर्टी। तो डाइहाइड्रोजन एक्चुअली एक कलरलेस, टेस्टलेस और ऑर्डरलेस गैस है। ना उसे कलर होता है, ना उसे टेस्ट होता है, ना उसे स्मेल होता है। ये बर्न करता है पेल ब्लू फ्लेम के साथ, ठीक है। यदि आप Hydrogen गैस के प्रेजेंस में आप आग लगाओ तो उसका जो फ्लेम का कलर होगा होगा पेल ब्लू कलर। ये non polar water insoluble gas है और ये गैस एयर से भी हल्का है। नेक्स्ट है केमिकल प्रॉपर्टीज। केमिकल प्रॉपर्टीज में पहला है रिएक्शन विथ मेटल।
तो Hydrogen गैस कोई भी मेटल के साथ रिएक्ट करके, मतलब कोई भी रिएक्टिव मेटल के साथ रिएक्ट करके, जैसे पोटेशियम, सोडियम, लिथियम, कोई भी रिएक्टिव मेटल के साथ रिएक्ट करके बनाता है Hydrogen मेटल हाइड्राइड। ठीक है, तो आपका कोई भी रिएक्टिव मेटल डाइहाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके बनाएगा मेटल हाइड्राइड। तो यहाँ एग्जांपल है दो sodium plus H two gives two N A H. Next है reaction with dioxygen. Hydrogen gas oxygen के साथ रिएक्ट करके in the presence of catalyst वो रिएक्ट करके देगा आपको water. Next है reaction with halogen. Hydrogen halogen के साथ रिएक्ट करके देता है Hydrogen हैलाइड। ठीक है, तो Hydrogen कोई भी हैलोजन के साथ रिएक्ट करके देगा Hydrogen हैलाइड। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि Hydrogen फ्लोरीन के साथ ना बहुत इजीली रिएक्ट कर जाता है, वो अंधेरे में भी रिएक्ट कर जाएगा, उसको कोई कैटलिस्ट की जरूरत नहीं है। बट जब Hydrogen को आयोडीन के साथ आपको रिएक्ट करना है तो आपको वहां पे कोई कैटलिस्ट डालने की जरूरत पड़ेगी, उसके बिना वो रिएक्ट नहीं करेगा। तो इस तरह से आप ये रिएक्शंस को देख सकते हो। नेक्स्ट है डाइहाइड्रोजन जो है, अभी नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टीज हम देख रहे हैं। डाइहाइड्रोजन जो है वो रिड्यूस करता है, reduces oxide and ions of metal, metal के ऑक्साइड्स को और मेटल के आयंस को रिड्यूस करता है टू फॉर्म मेटल्स। तो यहाँ पे मेटल ऑक्साइड है, जैसे सीओ, ये एक मेटल ऑक्साइड है जिसको कॉपर ऑक्साइड के नाम से जानोगे, वो Hydrogen के साथ रिएक्ट करके रिड्यूस हो जाएगा और बन जाएगा कॉपर मेटल प्लस वाटर। यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये आयन ऑक्साइड है जो Hydrogen गैस का रिएक्ट करके वापस रिड्यूस होके आपको दे देगा प्योर मेटल, that is 3 iron plus water. यदि आपके पास मेटल की आयन्स है, जैसे P D two plus, ये एक आयन है, उसको भी Hydrogen रिड्यूस करके बना देगा मेटल प्लस टू एच प्लस। तो इस तरह से आपके मेटल ऑक्साइड्स या फिर मेटल के आयंस Hydrogen गैस के साथ रिएक्ट करके आपको मेटल दे देते हैं। नेक्स्ट है hydrogenation of unsaturated organic compound. तो कोई भी अनसैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड मतलब ऐसे कंपाउंड जिनके पास डबल बॉन्ड है, जिनके पास भी डबल बॉन्ड है उन्हें हम कहेंगे अनसैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड, या फिर ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड वाले भी अनसैचुरेटेड, मतलब अदर देन सिंगल बॉन्ड वो जो भी है वो अनसैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो अनसैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड को आप सैचुरेटेड में कन्वर्ट कर सकते हो यदि आप उसे Hydrogen गैस के साथ ट्रीट करो in the presence of nickel and heat, और आपको मिलेगा सैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो यहाँ एग्जांपल है, यदि ऑयल को ट्रीट किया जाए Hydrogen गैस के साथ in the presence of nickel तो आपको saturated fat that is Dalda वो मिलता है।
नेक्स्ट है हाइड्रोफॉर्मेलेशन ऑफ ऑलिफिन, मतलब ऑलिफिन मतलब होता है अल्कीन्स, ठीक है, तो उनका हाइड्रोफॉर्माइलेशन, हाइड्रोफॉर्माइलेशन मतलब सीओ ग्रुप ऐड करना या फिर रिडक्शन ऑफ एल्डिहाइड। तो आप यदि कोई भी ऑलिफिन लें और उसे ट्रीट करें आपके वाटर गैस से, जैसे जो है CO plus H two, उसके साथ ट्रीट करें तो आपको मिलता है एल्डिहाइड। तो अब आपका अल्कीन कार्बन मोनोऑक्साइड और Hydrogen का रिएक्ट करके दे रहा है एल्डिहाइड, और इस रिएक्शन को कहेंगे हाइड्रोफॉर्माइलेशन। इस रिएक्शन को क्या कहेंगे? हाइड्रोफॉर्माइलेशन रिएक्शन। नेक्स्ट ये वाला देखिए, यदि आपके पास एल्डिहाइड है और आप उसमें Hydrogen गैस डालोगे तो वो अब रिड्यूस होके देगा अल्कोहल। तो आपको याद रखना है ऑलिफिन Hydrogen और कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोफॉर्माइलेशन करता है और एल्डिहाइड देता है, और आपका एल्डिहाइड Hydrogen गैस के साथ रिएक्ट करके रिड्यूस हो जाता है और अल्कोहल देता है। नेक्स्ट है यूजेस ऑफ डाइहाइड्रोजन। तो डाइहाइड्रोजन का सबसे ज्यादा यूज किया जाता है अमोनिया बनाने के लिए, दैट इज NH3। Dihydrogen वनस्पति घी बनाने के लिए भी यूज होता है, जिसे हम डालडा के नाम से जानते हैं। उसमें आपका जो Hydrogen ऑयल है, जो एक्चुअली जो नेचुरल ऑयल है, वेजिटेबल ऑयल है, वेजिटेबल ऑयल को हाइड्रोजनेशन किया जाता है, जिससे वो अनसैचुरेटेड से सैचुरेटेड घी बना देता है। तो ये जो रिएक्शन हमने यहाँ देखा था वेजिटेबल ऑयल से सैचुरेटेड फैट बनाने वाला, वही रिएक्शन यहाँ पे, तो वहां पे डाइहाइड्रोजन यूज किया जाता है। लिक्विड डाइहाइड्रोजन जो है वो रॉकेट फ्यूल के लिए यूज किया जाता है। तो रॉकेट फ्यूल में जो भरा जाता हुआ है लिक्विड डाइहाइड्रोजन। डाइहाइड्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिससे मिथेनॉल प्रिपेयर किया जाता है, और मिथेनॉल एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है जिसमें बहुत सारे रिएक्शंस किए जाते हैं। तो आपका जो वाटर गैस है उसे ट्रीट किया जाए कोबाल्ट कैटलिस्ट के साथ तो आपको मिथेनॉल मिलता है। डाइहाइड्रोजन Hydrogen क्लोराइड और मेटल हाइड्राइड्स के प्रिपरेशन के लिए भी यूज किया जाता है, इसलिए Hydrogen बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। एक क्वेश्चन है आप यहाँ पे, justify the placement of hydrogen in the group of alkali metals with the help of reaction with halogen. तो आपको ये बताना है कि Hydrogen, मतलब आपको ये प्रूफ करना है कि Hydrogen अभी सही जगह पे पीरियोडिक टेबल में प्लेस है, कि अल्कली मेटल में प्लेस है बट वो हैलोजन में नहीं प्लेस है। और ये प्रूफ करने के लिए आपको लेना है उसका help with reaction with halogen, मतलब Hydrogen हैलोजन के साथ रिएक्ट करके क्या देता है उसका हेल्प लेके आपको प्रूफ करना है कि Hydrogen सही जगह पे प्लेस है। तो Hydrogen जब भी हैलोजन के साथ रिएक्ट करता है तो वो देता है आपको Hydrogen हैलाइड। हमने अभी देखा था कोई भी हाइड्रो, जब Hydrogen कोई भी हैलोजन के साथ रिएक्ट करेगा तो देगा Hydrogen हैलाइड।
सिमिलरली कोई भी अल्कली मेटल, जैसे सोडियम, पोटेशियम, कोई भी अल्कली मेटल यदि हैलोजन के साथ रिएक्ट करेगा तो वो भी देगा metal hydride, sorry metal, metal halogen, ठीक है, मेटल हैलाइड। तो जैसे कि सोडियम रिएक्ट हो रहा है Cl2 के साथ तो वो भी मेटल हैलाइड दे रहा है। तो जैसे Hydrogen हैलोजन के साथ रिएक्ट करके HCl देता है या फिर HX देता है, हम जनरल पकड़े तो, वैसे ही कोई भी मेटल हैलोजन के साथ रिएक्ट करके MX देता है। ये प्रूफ करता है कि Hydrogen और अल्कली मेटल दोनों भी मोनोवैलेंट है, क्योंकि दोनों में भी एक ही हैलोजन आ रहा है, करेक्ट। मतलब दोनों भी मोनोवैलेंट है, दोनों भी इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, हैलोजन से ज्यादा वो लोग इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, और इसलिए ये जस्टिफाई करता है कि Hydrogen सही जगह पे पीरियोडिक टेबल में प्रेजेंट है, दैट इज ग्रुप 1 में। And that's all for today, thank you. आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी सजेशन है, कमेंट है, आप askyourdoubts04@gmail.com पे मुझे बता सकते हो या नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मुझे एक थम्स अप दीजिए, ये वीडियो को और भी ज्यादा शेयर कीजिए। और जाने से पहले, if they respect you, respect them. If they disrespect you, respect them. Do not lower your integrity for anyone. And that's all for today. Thank you. Stay.